मचली आँख कैसे सोती हैं। हाँ, वे हमारी तरह खराटे तो नहीं लेती है। मचली की पलके नहीं होती हैं, तो वे आँखें बंद नहीं कर सकती. मचली सो रही है या नहीं, ये उनके बरताव से पता चलता है। सोती हुई मचली कम एक्टिव होती है, उनका मेटाबॉलिज्म और सांस लेने की गती धीमी हो जाती है, वे उत्तेजनाओं पर प्रतिक्रिया भी कम देती हैं, जैसे ये रीव शार्क कुछ मचलिया कहीं भी सो जाती हैं, वहीं कुछ को पत्थरों या बालू के नीचे छिपना पड़ता है कुछ मचलिया सोते सोते तैरती रहती हैं, जैसे टूना या शार्क, उनके पास गल्फडों में परियाप्त ऑक्सीजन पहुँचाने का बस यही तरीका होता है वैग्यानिको का अनुमान है कि इन मचलियों का आधा दिमाग ही सोता है और आधा जगा रहता है जैसे डॉल्फिन कुछ मचलियां जुणड में सोती हैं, शोदकरता मानते हैं कि इन में से कुछ मचलियां जाककर पहरेदारी भी करती हैं वहीं सोने की कुछ खास आदते भी होती है जैसे पैरट फिश अपने बलगम से एक तरह का स्लिपिंग बैग बना लेती है सुनने में गंदा लगता है लेकिन इसकी बदौलत मोर इल जैसे शिकारी उन्हें सूंग नहीं पाते वहीं भूमध्य सागर में मिलने वाली बलेनी रात में परभक्षियों से बचनी के लिए जमीन पर चली आती है ज्यादतर मचलियां दिन में जागती और रात में सोती है वहीं कुछ निशाचर मचलियां भी हैं जो रात में शिकार करती हैं और दिन में सोती है तो मचलियां भी सोती हैं क्योंकि उन्हें भी बैटरी चार्ज करने की जरुवत पड़ती है लेकिन मचलियां हमारी तरह कभी इतना गहरा नहीं सोती कि उन्हें आसपास की सुधभुधी ना रहे वरना कोई शिकारी आएगा और उन्हें हजम कर जाएगा इसलिए जादातर मचलियां एक बार में कुछ ही मिनट आराम फरमाती है